हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है बिगनी एज A City Lord के एक और नए एपिसोड में। एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि जो मीना होती है वो गुस्से के साथ अटैक करने के लिए फेंग के ऊपर बढ़ जाती है और वो बोलती है कि झूठे मक्कार कहीं के मेरे ऊपर धोखे से छल से हमला करने की साजिश है तुम बना रहे हो कैस्टल के बाहर, तुम्हें क्या लगा मुझे इस बारे में पता है वो नहीं चलेगा। तो हम देखते हैं इधर जो फेंग है वो रोते हुए बोलता है कि इस कैस्टल के अंदर रहने वाला अकेला पर्सन मैं ही हूँ, आखिर मैं अकेला बंदा रह करके तुम्हारे ऊपर किसी प्रकार का घात है या फिर जो अम्बुस है वो कैसे कर सकता हूँ, और आखिरकार तुम कितनी बार मेरे को ना टच करने की कोशिश करोगी, मेरी जो प्रीशियस गला है उसको मरोड़ने की कोशिश करोगी, अगर तुम इसी प्रकार से मेरे गले को दबाती रहोगी तो वो एक ना एक दिन टूट जाएगी। तभी हम देखते हैं जो कैस्टल का दीवार होता है उस पर है ना बहुत ही जोर से धमधम की आवाज़ वो आने लगती है और बाहर की ओर बहुत सारे जो लोग होते हैं वो है ना जो प्रदर्शन करने के लिए आ जाते हैं और नारे लगाने लगते हैं कि वेम्पायर दरवाज़ा खोलो, वेम्पायर दरवाज़ा खोलो, मतलब अपने जो फैंग है उसे वेम्पायर वो कह रहे होते हैं। काफ़ी ज़्यादा ही नाराज़ वो सभी लोग लग लग रहे होते हैं और गुस्सा इतना ज़्यादा आक्रोशित होता है कि वो बोल रहे होते हैं कि आज वेम्पायर को हम लोग मार करके रहेंगे। और इधर अंदर की ओर हम देखते हैं जो मीना होती है वो बोलती है कि तुमने तो मुझे बोला था कि तुम मुझसे झूठ है वो नहीं बोल रहे, तो आखिरकार ये लोग कौन है। तो ये सुनने के बाद में जो फेंग होता है वो बोलता है मुझे भी नहीं माला मालूम ये लोग कौन है और आखिरकार ये क्या करने के उद्देश्य से आए हैं। और हम देखते हैं बाहर भीड़ की ओर एक जो बंदा होता है जिसके नाक के ऊपर स्केच आया होता है, इसका नाम सीकर होता है। सीकर बड़े ही दम लगा करके जो गेट तोड़ने की कोशिश है वो कर रहा होता है और सभी लोग बोलते हैं कि आज हम उस वेम्पायर को नहीं छोड़ेंगे। काफ़ी गुस्से के अंदर वो सभी लोग दिख रहे होते हैं। और इधर अंदर की ओर देखते हैं ये सारी जो आवाज़ें हैं वो है ना जो मीना है और शायद जो फेंग है वो सुन रहे होते हैं। तभी जो यहाँ पे फेंग है वो बोलता है कि वो लोग है ना मेरे लिए आए हैं इसलिए तुम अंदर जाकर के छुप जाओ। तो ये सुनने के बाद में जो मीना है वो बोलती है तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। तो हम देखते हैं जो फेंग है वो उसे कन्विंस करने की कोशिश करता है, बोलता है कि अगर मुझे तुम्हें पहले ही है ना मारना होता या हट करना होता तो तुम अब तक मर चुकी होती, तुम्हें इस बात का पता होना चाहिए। तो ये सुनने के बाद में जो मीना है वो भी एक पल के लिए साइलेंट हो जाती है और हम देखते हैं कि फाइनली जो कैस्टल का दरवाज़ा होता है वो तोड़ करके वो सभी लोग है ना अंदर की ओर आने लगते हैं। तभी जो सीकर है वो बोलता है वो रहा वो सामने की ओर। हम देखते हैं वो इस प्रकार से आगे की ओर भाग कर के आ रहे होते हैं कि जैसे आज तो फेंग को जान से यहीं पे मार डालेंगे। और हम देखते हैं कि यहाँ पे गुस्सा करते हुए जो सीकर है वो बोलता है कि चलो इसे भागने मत देना, इसे चारों ओर से पहले घेर लो और फिर इसकी बहुत ही गंदी तरीके से हम कुटाई वो करेंगे। और हम देखते हैं कि फेंग को चारों ओर से सभी बंदों ने वो घेर लिया होता है। अब है ना फेंग के पास कहीं पर भी जाने के लिए जगह नहीं बचती। अब वो सभी लोग अब उनके पास जो भी वेपन होते हैं, एक्चुअली उनके पास वेपन तो क्या होते हैं, किसान होते हैं, तो वही दांतली वगैरह कसिया वगैरह ये जो सामान होते हैं, लेकिन दिखने में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होते हैं क्योंकि इनके पास तलवार और भाले भी लेकर के आते हैं। वो सभी फेंग की गर्दन के ऊपर रख देते हैं। तो फेंग वो पूछता है कि तुम्हारा ना ये सब करने का क्या तात्पर्य है, तुम लोग ये काम है वो क्यों कर रहे हो। तभी हम देखते हैं कि एक जो बंदा है वो आगे आता है बूढ़ा सा और वो बोलता है कि लॉर्ड हम लोग वैसे ही है ना बहुत ज़्यादा गरीब है और हमारे पास और ज़्यादा टैक्स देने के लिए जो पैसे है वो नहीं है। इसका मतलब ये जो बंदा है इनका प्रतिनिधित्व कर रहा है और इस बंदे का नाम बारवो होता है। अब बारवो की ये बात सुनने के बाद में जो फैंग होता है काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और बोलता है क्या मैंने कब से नए जो टैक्स हैं वो ऐड कर दिए हैं। तो ये सुनने के बाद में जो बारो होता है अपने पास से वही लेटर दिखाता है जो कि फैंग के पास से निकला होता है और बोलता है कि, कि अगर आपने टैक्स ऐड नहीं किए हैं तो ये क्या है। तो उसे देखने के बाद में जो फैंग है वो सोचता है कि यार ये जो नोट पेपर है या जो स्क्रॉल है मैंने जो कार्टर है उसे बेचे थे, आखिरकार ये इनके पास में कैसे लग गया, इनके हाथ है वो कैसे लग गया।
तो हम देखते हैं कि ये देखने के बाद में जो अपना फैंग है वो बोलता है कि हाँ आखिरकार तुम इस स्क्रॉल की बात कर रहे हो तो हाँ इसका जो बिल्कुल सोर्स है ना मेरे पास ही निकल गया है, यानी मेरे जो कैस्टल है वहीं से निकले हैं। अब जैसे है ना ये सुनते हैं बात, मतलब पूरी बात यहाँ फेंक के नहीं सुनते और अपनी अब बहसबाजी करना शुरू कर देते हैं कि इसका मतलब इस बंदे ने अभी तो बोल रहा था कि ये टैक्स ऐड नहीं किया, अभी बोल रहा है ये इसी के ना कैस्टल से निकला है, इसका मतलब ये बंदा मरना चाहता है, इसने ना पक्का ही है ना जो टैक्स है वो ऐड किए होंगे। तभी एक और बंदा होता है वो बोलता है कि मेरा जो यंगर ब्रदर है वो काम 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 इतना करता है कि ऐसे इस कगार पे आ गया जैसे वो मरने वाला हो, अगर वो इसी प्रकार से है ना कंटिन्यू काम करता रहेगा और इतना ज़्यादा टैक्स देना पड़ेगा तो आखिरकार हम खाएंगे क्या और जिएंगे क्या। और इधर जो फैंग वो सोचता है कि अरे यार एक छोटे से नॉर्मल पेपर के कारण यहाँ पे इतना बड़ा बात का बतंगड़ है वो बन गया है और ये लोग मेरी बात है वो सुनना भी नहीं चाहते हैं, आखिरकार मैं इनका करूँ क्या। तो हम देखते हैं वो पब्लिक और भी ज़्यादा भड़कने लग जाती है और बोलती है कि आखिरकार इसे अलाउ किसने किया जिंदा रहने के लिए, इसे ऑन the spot ही मार दो। और है ना हम देखते हैं कि जो यहाँ पे सीकर होता है वो एक दंताली या फिर एक वेपन लेकर के उसे मारने के लिए आगे बढ़ता है। अब ये देख करके तो एक पल के लिए भी जो फैंग है वो भी डर जाता है और वो सोचता लगता है कि आज है ना यहीं पे मेरा अंत है वो आने वाला है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि वहाँ पे एक है ना पत्थर आकर के लगता है यहाँ पे सीकर के हाथ से, जिससे जिसके कारण उसके हाथ से उसका वेपन है वो छूट जाता है। और हम देखते हैं कि है ना उस अपने जो फैंग है उसके आकर के जो मीना है वो खड़ी हो जाती है और बोलती है कि तुम यहीं पे यहीं के यहीं रुक जाओ। और हम देखते हैं सीकर के भी हाथ में थोड़ी चोट लग जाती है, वो बोलता है कि आखिरकार तुम कौन हो। और हम देखते हैं जो मीना है आगे आकर के जो एडवोकेट नहीं होती है उसी तरह से आगे आती है और बोलती है कि जो लॉ है उसके अकॉर्डिंग अगर कोई सिविलियन बंदा किसी नोबल बंदे को मारता है तो है ना उस बंदे को ही है ना एग्जीक्यूट वो नहीं किया जाता, साथ साथ उसकी पूरी एंटायर फैमिली को भी एग्जीक्यूट है वो किया जाता है। और इस मामले के अंदर अगर कोई भी बंदा शामिल है, चाहे वो खड़ा खड़ा देख ही क्यों नहीं रहा हो, वो भी इसके क्राइम के अंदर उतना ही भागी होता है जितना उस बंदे ने उस है ना नोबल बंदे का मर्डर वो किया है। अब जैसे ये बात ना सारी पब्लिक सुनती है तो वो भी डरने लग जाती है और बोलती है कि हाँ ये सही बोल रही है। एक बंदा बोलता है कि मैं तो मरने से नहीं डरता, लेकिन मेरे दो बच्चे हैं, मैं उन्हें मरता हुआ नहीं दे सकता। और इधर हम देखते हैं कि जो फैंग होता है उसके मुंह से ब्लड वो निकल रहा होता है, अब कारण का हमें पता नहीं, लेकिन वो बोलता है कि वो मनी मन सोचता है कि अरे यार मैंने इसे बोला था कि अपने आप को अच्छे से छुपाना, आखिरकार ये बाहर निकल के क्यों आई। और हम देखते हैं जो मीना है वो बोलती है फैंग को कि आखिरकार फैंग तुम ठीक हो क्या। और फिर हमें फैंग की हालत का पता चलता है कि जो वेपन छूटा होता है जिसे बचाने के लिए ना मीना आगे आई होती है, वो वेपन जाकर सीधा फैंग के सिर में लगा होता है, यानी आखिरकार किसी ना किसी प्रकार से चोटिल अपना फैंग है वो हो ही चुका है और कहीं ना कहीं इसका कारण मीना हो सकती है। तो हम देखते हैं जो फैंग है वो बोलता है कि हाँ मैं बिल्कुल सही होना चाहिए, लेकिन ये देख के जो मीना है उसे हंसी आ जाती है क्योंकि ये बिल्कुल फनी लुक उसे लगा होता है और वो अपनी हंसी रोकने कंट्रोल कर रही होती है, लेकिन फिर वो अपनी हंसी को रोका वो नहीं पाती। लेकिन इधर हम देखते हैं कि जो बारू होता है वो गुस्से के साथ बोलता है तो आगे आपने टैक्स को ऐड नहीं किया तो ये नोट क्या है, इस नोट के ऊपर लिखा हुआ है कि आप पचास परसेंट जो टैक्स है वो इंक्रीज कर रहे हैं, आखिरकार क्या डिफरेंस रह जाएगा अगर तुम ना पचास परसेंट तक टैक्स इंक्रीज कर दोगे तो वैसे भी तुम टैक्स के थ्रू हमें जान से मार ही रहे हो, तो आखिरकार ऐसे मरने में और डायरेक्टली मरने में क्या ही डिफरेंस रह जाएगा। तो सुनने के बाद में जो फैंग है वो सरप्राइज होता है और बोलता है कि आखिरकार ये क्या है, और उस नोट को लेकर के पढ़ने लगता है। तो उस नोट के ऊपर लिखा होता है कि बर्थडे सेलिब्रेट करने के लिए कैस्टिलियन का तो उसे जो रकम है उसकी जरूरत पड़ेगी, तो इसलिए हर प्रकार के जो टैक्स है उसमें फिफ्टी इंक्रीमेंट है वो किया जाता है और निम्नलिखित आइटम है उनके ऊपर है ना ये इंक्रीमेंट है वो लगेगा। सभी प्रकार के टैक्स में लगेगा, हर प्रकार के अनाज में लगेगा, हर प्रकार की शादी में लगेगा, हर प्रकार के चाइल्ड में लगेगा, हर प्रकार की मतलब देश से सोने के ऊपर भी है ना टैक्स है वो लगेगा। अगर सूरज उगेगा तो भी है ना टैक्स लगेगा। मतलब इस प्रकार के फालतू फालतू के हर प्रकार के टैक्स है उस बंदे ने लगा रखे थे। अब इतने अजीब गरीब है ना टैक्स देख करके इधर जो फैंग है उसका दिमाग भी चकराने लग जाता है और बोलता है कि आखिरकार ये किस प्रकार के चीपर लोग हैं जिसने इस प्रकार के बेकार जो टैक्स है वो लगाए हैं। तो हम देखते हैं जो फैंग अपनी सफाई देते हुए बोलता है कि तुम लोग जरा ध्यान से इस चीज़ को देखो, इस नोट को है ना इशू मैंने नहीं किया, मुझसे पहले जो कैस्टिलियन था उसने इशू किया है। तो ये सुनने के बाद में जो वहाँ की जनता होती है वो बोलती है क्या पहले वाले कैस्टिलियन ने इस नोट को इशू किया, मतलब उस वो टैक्स को बढ़ाना चाहता था। और इधर हम देखते हैं जो सीकर उसे गुस्सा आ रहा होता है और वो बोलता है तो क्या हुआ पहले वाले ने, क्या तुम उसी की पार्टी के मेंबर नहीं हो क्या, क्या तुम भी इस टैक्स को इंक्रीज करने वाले नहीं हो क्या। तो हम देखते हैं जो फैंग होता है वो बोलता है मैं फैंग इस जगह का कैस्टेलियन होने के नाते मैं ये अनाउंस करता हूँ। और वो उस रिसिप्ट को या फिर जो ना टैक्स का पेपर होता है उसे फाड़ते हुए और ऊपर की ओर उड़ाते हुए बोलता है कि हमारी जो जिनिया सिटी के अंदर है किसी भी नागरिक को किसी भी प्रकार का कोई भी टैक्स है वो नहीं देना होगा। अब जैसे ये बात सुनते हैं साथ में सीकर, ब्राओ और मीना तीनों ही काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज है वो हो जाते हैं। लेकिन जो पब्लिक होती है वो बात करती है क्या रियली क्या हम किसी है ना नोबल की बात पे बिलीव कर सकते हैं। तभी हम देखते हैं जो बाकी लोग होते हैं वो बोलते हैं कि हाँ इस बंदे को देखो, इसने जो नोट है वो भी फाड़ दिया, अगर अभी भी इसने जो बात बोली है वो सही है तो हम सभी लोग भूखे भूख से वो नहीं मरेंगे, हम लोगों के पास सफिशिएंट खाना होगा खाने के लिए। और हम देखते हैं इसी प्रकार से भीड़ ना अपनी अपनी बातें वो करने लगती है और जो ब्राउ होता है सीकर होते हैं वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होते हैं। फिर यहाँ पे हम फैंग को देखते हैं, फैंग वो बोलता है कि आप मेरे लोग हो, अगर मेरे लोग खुशी होंगे खुश होंगे तो मैं भी है ना यहाँ का कैस्टियन होने के नाते खुश होऊंगा, अगर मेरे लोग है ना यहाँ पे रिच होंगे तो मैं भी रिच होऊंगा और मैं आप सभी लोगों को लीड करते हुए जो रिच पीपल है वो बना के रहूँगा और आपको सोसाइटी का एक अच्छा है ना बंदा बना के रहूँगा। अब ये बात सुनने के बाद में कुछ लोग तो इस प्रकार से देख रहे होते हैं कि भाई ये बंदा है कौन, ऐसी ऊंची ऊंची बातें वो कैसे कर सकता है ये बंदा, मतलब उन्हें काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज हो रहा है कि कैस्टिलियन हमें अमीर बनाने की बातें वो कर रहा है और टैक्स भी है वो नहीं लेगा। और हम देखते हैं कि इतना ही नहीं, जो है ना फैंग आगे ही बोलता है कि अगर हम सभी लोग अपना अपना रो, रोल है वो ढंग से करें और हार्ड वर्क करें तो हम बिल्कुल उस उस दिन सक्सेस को हासिल है वो कर लेंगे। चलो तो फिर जाओ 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 और सक्सेस की ओर बढ़ो। अब इस प्रकार से मोटिवेशन है वो दे रहे होते हैं। तो जो ब्राउ होता है उसे वो मन ही मन सोचता है कि यार इसके जो वर्ड है बहुत ही ज़्यादा भारी है जिसे आसानी से समझना नहीं जा सकता, इसका मतलब इसके वर्ड के अंदर बहुत ही ज़्यादा पावर है जो हमारी अंडरस्टैंडिंग के बाहर है। तभी जो ब्राउ है वो बोलता है कि अगर ऐसी बात है और आपने कहा वो बातें सच है तो इस चीज़ के लिए आपका धन्यवाद, आप वाकई में बहुत ही ज़्यादा काइंड पर्सन है। तो हम देखते हैं जो फेंग होता है वो बोलता है ऑफकोर्स ये बात सच है और मेरा नाम जो लियू फेंग है और मैं अपने प्रॉमिस कभी भी है वो नहीं तोड़ता, तो आपको इस बारे में चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। मतलब अपने आप पे घमंड वो कर रहा होता है। और हम देखते हैं सभी लोग वापस से वो जाने लगते हैं और बोलते हैं कि अगर जो लॉर्ड कह रहे हैं वो सच बात है तो हमारे पास अब भी एक होप है। दूसरा बंदा वो बोलता है कि वाकई बहुत अच्छी चीज़ है। तीसरा बंदा वो बोलता है कि चलो चलते हैं वापस और इंतजार करते हैं कि हमारे पास किस प्रकार की आगे भविष्य के अंदर न्यूज़ है वो आती है।
फिर यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है कार्टर और विश्वास की ओर। तो जो विश्वास है वो बोलता है कि मैंने सुना है कि जो जियान सिटी है उसके अंदर बहुत सारे जो विद्रोही हैं वो कंप्लीटली है ना वो निकल निकल के बाहर आ चुके हैं, क्योंकि वहाँ का जो लॉ एंड ऑर्डर है पूरी तरह से तबाह हो चुका है और लोग अपनी मनमानी है वो कर रहे हैं। मैंने तो यहाँ तक सुना है कि वो बगावती जो लोग हैं उन्होंने कैस्टिल का जो गेट वो तोड़ करके कैस्टिलियन के ऊपर हमला भी कर दिया। अब ये सुनने के बाद में जो कार्टर होता है वो बोलता है अरे यार मैं बहुत ज़्यादा चिंता कर रहा था पहले, लेकिन अब मुझे इस चीज़ में के अंदर कोई भी है ना सरप्राइज़ है वो नहीं है। मुझे पता चल चुका है कि जो ये फेंग नाम का बंदा है वो उस जगह को अच्छे से हैंडल है वो नहीं कर सकता, और जैसे ही वो जगह अलोन हो जाएगी हम फिर से जा करके वहाँ के कैस्टिलियन है वो बन जाएंगे। तो ये सुनने के बाद में जो विश्वास है वो बोलता है कि हमने सोचा था कि ये जो सिटी है भविष्य में हमारे पास आ जाएगी, लेकिन अब तो लगता है कि ये और भी जल्दी हमारे पास आने वाली है जितना टाइम हमने एक्सपेक्ट किया था उससे पहले। वाकई में जो मेरे फादर है और जो मेरे लॉर्ड है कितने ज़्यादा क्लेवर हैं। और हम देखते हैं कि तभी वहाँ से किसी बंदे की आवाज़ आती है कि मेरे लॉर्ड मेरे लॉर्ड, इस बार ना बहुत ही बड़ी चीज़ है वो घटी है। और हम देखते हैं कि जो कार्टर होता है, विकास होता है, उसके पास एक बंदा भागते हुए जो न्यूज़ है वो लेकर के आता है और वो थोड़ा सा ना परेशान दिख रहा होता है। ये देख कर जो विश्वास होता है वो बोलता है क्या यार क्या बात हो गई, तुम इतना ज़्यादा परेशान है वो क्यों दिख रहे हो। तो हम देखते हैं कि वो बंदा बताना शुरू करता है कि जो फेंग नाम का बंदा था उसने है ना जो उनके उसके खिलाफ बगावत हुई थी उसे ऑलरेडी सप्रेस है वो कर दिया है। और इतना ही नहीं, हमने जो जेल के अंदर बीस्ट वुमेन है उसे कैद किया था उसे भी रिलीज है वो कर दिया है। अब जैसे ही ये बात विश्वास सुनता है उसका बहुत ज़्यादा गुस्सा है वो आने लगता है और बोलता है कि उस बास्टर्ड की ये हिम्मत कि वो हमारे ना कैदी को इस प्रकार से रिलीज है वो कर दे। तो हम देखते हैं कि वहाँ पे जो कार्टर है वो बोलता है कि तुम थोड़े शांत हो जाओ। तो हम देखते हैं जो विश्वास होता है वो शांत होने का नाम नहीं लेता और बोलता है लेकिन फादर आखिरकार हमने उस बीस्ट को प्राप्त करने के लिए बहुत सारी जो मनी है वो दी थी, आखिरकार हम ऐसे ही शांत है वो कैसे हो सकते हैं। तो हम देखते हैं जो कार्टर होता है वो बोलता है कि हाँ तुम्हारी बात सही है, लेकिन हमें अभी ना रस है वो नहीं करना चाहिए क्योंकि वो सिटी का लोड है अभी, तो आखिरकार वो जो भी फैसले लेगा वो उसके अकॉर्डिंग होंगे ना कि हमारे अकॉर्डिंग। हमें बस थोड़े समय तक इंतजार करना है। और जो बेरोन ओमार है वो पक्का ही इसके खिलाफ कोई ना कोई बड़ा ही एक्शन है वो लेंगे। अब जैसे ये बात विश्वास सुनता है वो एक पल के लिए सरप्राइज हो जाता है और अगले ही पल एक डेविल लुक देता है और बोलता है फादर वाकई में आपकी जो सोच है बहुत ही ज़्यादा उमदी है। और फिर हम हमारा जो सीन है यहाँ से शिफ्ट होता है जो फेंग है उसकी ओर, वो थोड़ा सा रिलैक्स है वो हो रहा होता है और वो बोलता है कि आज तो वाकई में बहुत ज़्यादा डर गया था, मुझे लगा था आज तो मेरी जो मौत है वो मेरे सामने आ गई थी, चलो मैंने फाइनली इस चीज़ के ऊपर कूल डाउन है वो तो किया, किसी प्रकार का जो नतीजा मुझे प्राप्त हुआ और इस मामले को ठंडा करने में सफल हुआ। अब लगता है मुझे अपने आप को थोड़ा शांत वो करने की जरूरत है। और वो इसी प्रकार से लेटा लेटा इंजॉयमेंट कर रहा होता है और अपने आप को शांत वो कर रहा होता है। तभी हम देखते हैं वहाँ पे जो मीना है वो आती है और बोलती है कि मैं एक्चुअली अब मैं भी यहाँ से है ना जाना चाहती हूँ, और वो थोड़ा हेजिटेट है वो कर रही होती है। लेकिन जैसे ये बात है फेंग सुनता है वो काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज होता है और जो मीना है उसको जाते हुए रोकता है और बोलता है रुको एक सेकंड, आखिरकार जो तुम्हारी चोट है वो पूरी तरह से हील है वो नहीं हुई है, आखिरकार तुम इस प्रकार से बाहर वो क्यों जाना चाहती हो, अगर इस प्रकार से तुम वापस से बाहर जाओगी तो कोई और बंदा तुम्हें कैच है वो कर लेगा और फिर से तुम्हें ना किसी प्रकार के डंजन है या जेल उसके अंदर डाल देगा।
तो ये बात सुनने के बाद में जो मीना है उसे गुस्सा आता है और वो बोलती है कि अगर ऐसा कर, ऐसा किसी बंदे ने करने की कोशिश की तो मैं उसे जान से मार दूंगी। तो हम देखते हैं जो फेंग है वो बोलता है कि तुम ऐसा क्यों नहीं करती, तुम मेरे तुम है ना मेरे साथ ही यहीं पे रहो जब तक तुम रिकवर है वो क्यों नहीं, जब तक तुम रिकवर है वो नहीं हो जाती। इस केस में ये होगा कि तुम है ना जल्द से जल्द रिकवर हो जाओगी और वैसे भी तुम्हें पता ही है मैं तुम्हें किसी प्रकार की कोई भी चोट है वो नहीं पहुँचा सकता। तो ये सुनने के बाद में जो मीना है वो बोलती है कि आखिरकार जो ह्यूमंस है वो इतने गुड कभी भी नहीं होते, आखिरकार तुम मेरे प्रति मेरे प्रति इतने ज़्यादा दयालु क्यों हो। तो हम देखते हैं कि जो फेंग है वो बोलता है एक्चुअली इस कैस्टल के अंदर मैं अकेला रहता हूँ तो ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है, अगर तुम यहाँ पे मेरे साथ रहोगी और मुझे कंपनी दोगी और मेरे साथ बातचीत करोगे तो मुझे थोड़ा सा रिलीफ महसूस होगा। और हम देखते हैं ये बात सुनने के बाद में जो मीना है वो शांत हो जाती है और थोड़ा ब्लश भी करने लगती है। तो जो मीना है वो आगे बोलती है कि क्या तुम्हें ये डर नहीं लगता कि मैं तुम्हें जान से वो मार दूंगी। तो हम देखते हैं जो फेंग है वो बोलता है कि आखिरकार इस बात से क्या ही फ़र्क पड़ता है, क्योंकि तुम मुझसे ना इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, आखिरकार तुम जब चाहो मुझे मार सकती हो और मैं इसके अंदर कुछ भी वो नहीं कर सकता। और यहाँ से हमारा जो सीन है वो शिफ्ट होता है। हम देखते हैं कि किसी पानी के पुल में नहाने का पानी गर्मा गर्म आ रहा होता है, काफ़ी ज़्यादा अच्छी डिज़ाइन वहाँ पे लगी होती है। और हम देखते हैं कोई अपनी जो ड्रेस है वो चेंज कर करके नहाने के लिए जा रहा होता है और ये और कोई नहीं मीना ही होती है जो नहाने के लिए बात लेने के लिए जा रही होती है। और हम देखते हैं कि थोड़ा हॉट स्प्रिंग होता है, मतलब गर्म पानी वाली जगह होती है, और जैसे ही वो अंदर जाती है तो उसे चोट तो लगी होती है, जो गर्म पानी से मनाते हैं ना ऐसा लगता है थोड़ा बहुत आराम हो आया है। तो हम देखते हैं वो बात है वो लेने लगती है और बोलती है वाकई में यार ये इस पानी में आने के बाद मुझे बहुत ही ज़्यादा शांति मिली है। अरे का कितना लंबा समय हो गया जब से जब मैंने ना बहुत ही अच्छे से नहाई थी, जब नाइसली जो इतना अच्छा बात है वो मैंने लिया था। और वो इसी प्रकार से है ना नहा रही होती है, तभी है ना उसके एक जगह चोट लगी होती है, वहाँ पे दर्द है वो होने लगता है। और वो बोलता है कि वाकई में इंसान है ना बहुत ज़्यादा बुरे होते हैं। और वो फ्लैशबैक में जाती है कि किसी बंदे ने उसे पकड़ रखा था और उसे भूख है वो लगी थी। तभी वहाँ पे एक ईविल बंदा है वो आता है और बोलता है कि गरीब लड़की क्या तुम्हें खाने में कुछ चाहिए। और हम देखते हैं कि उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी है तो वो एक ब्रेड मीना को निकाल देता है और बोलता है कि तुम है ना इसे खा सकती हो अगर तुम्हें भूख लगी है तो। तो मीना को भूख लगी थी इसलिए वो उसे खा लेती है, लेकिन जैसे ही वो उसे खाती है तो ऑन the spot ही बेहोश है वो हो जाती है। और हम देखते हैं कि वहाँ पे वो बंदा एक डेविल लुक है वो देने लगता है। और हम देखते हैं वो बंदा है ना मीना को है ना यहाँ पे जो कार्टर है उसे एक सिल्वर कॉइन के अंदर भेज देता है, क्योंकि ये बंदा बोलता है कि इसकी जो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है तो इसे कम से कम एक सिल्वर कॉइन है वो तो मैं लूंगा ही। तो ये सुनने के बाद में जो कार्टर होता है वो भी एग्री हो जाता है, उसे एक सिल्वर कॉइन दे देता है और यहाँ पे जो मीना है उसे बाय कर लेता है। और हम देखते हैं मीना को देख करके वो डेविल लुक दे रहा होता है, लेकिन मीना अभी आधी थोड़ी बहुत होश में होती है और वो भी ये सारी चीज़ देख रही होती है और उसे अभी है ना ये चीज़ याद करके बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। और कार्टर को याद करते हुए बोलती है कि वो बास्टर्ड बंदा कहीं का, उसे मैं जिंदा है वो नहीं छोड़ूंगी। वाकई में ये जो इंसान होते हैं सबसे बड़े झूठे होते हैं, झूठे। और हम देखते हैं यहाँ से हमारा जो सीन होता है इस बाथरूम के गेट के ऊपर जाता है जहाँ पे कोई बंदा अंदर ताका झाकी है वो कर रहा होता है और वो बोलता है कि यार यार ये गलत चीज़ है, ये गलत चीज़ है। लेकिन हम देखते हैं फिर भी वो कंटिन्यूसली देखे जा रहा होता है। वो बोलता है लेकिन यार मैं अपनी जो क्यूरियोसिटी है उसे शांत करने में हेल्प है वो नहीं कर सकता, क्योंकि मैं बस ये देखना चाहता हूँ जो ह्यूमन होते हैं और जो बीस्ट रूप में होते हैं उनकी शरीर के अंदर क्या डिफरेंस होता है। बस मैं यहाँ पे अपनी जो क्यूरियोसिटी है वो शांत करने के लिए आया हूँ और मेरा यहाँ पे कोई भी मतलब नहीं है, मैं किसी प्रकार के कोई भी मजे वो लेने के लिए नहीं आया हूँ। मतलब वो अपने आप को किसी तरह से दिलासा दे रहा होता है कि वो यहाँ पे गलत काम से नहीं आया है, बस क्यूरियोसिटी देखने आया है कि दोनों की बॉडी में क्या डिफरेंस होता है। मतलब अपने आप को किसी प्रकार से सही साबित करने के लिए वो है ना मनाने की कोशिश कर रहा होता है अपने मन को कि नहीं नहीं अपने सही कर रहे हैं, अपने ने किसी बेतुकी कारण के कारण नहीं झाँक रहे हैं, अपने किसी कारण के कारण झाँक रहे हैं। इसी के साथ इस एपिसोड को करते हैं यहीं पे खत्म, मिलते हैं एपिसोड में, तो जाने से पहले बाय बाय।